दोस्तों, आज हमने बनाया है पालक और आलू का ऐसा चटपटा नाश्ता जिसको कि हमने तीन फ्लेवर में बनाया है। तो ये खाने में बहुत ही लाजवाब लगता है। उससे पहले स्वागत है आपका मेरे YouTube channel busymomlearning centre में। फ्रेंड, वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए हमने एक बाउल में एक कटोरी सूजी ऐड की है। उसी कटोरी से मेजरमेंट करके हमने यहाँ पर आधा कटोरी दही लिया है। तो दही यहाँ पर बिल्कुल फ्रेश होना चाहिए, ना तो खट्टा होना चाहिए और रूम टेम्परेचर पर होना चाहिए। तो यहाँ पर दही को अच्छे से मिला लेना है इसके साथ। तो फ्रेंड, यहाँ पर सूजी आप कोई सी बारीक या मोटी दोनों कोई सी भी ले सकते हैं। और ख़ास बात इसकी ये है कि यहाँ पर दही बिल्कुल भी खट्टा नहीं होना चाहिए और जिस कटोरी से आपने सूजी मेजर की है उसी से आप इसमें दही ऐड कीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने दो से तीन चम्मच पानी ऐड कर दिया है क्योंकि यहाँ पर ये सूजी बहुत ही गाढ़ी है। तो यहाँ पर इसको अच्छे से हमको मिक्स करना है। तो ये मिक्स हो जाएगी, इसको हम साइड में रख देते हैं। तो यहाँ पर हमने 100 ग्राम पालक लिया है, इसको हमने तीन से चार बार अच्छे से वॉश कर लिया था। तो यहाँ पर आप पालक को अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। जितना आप पालक अगर इसमें ज़्यादा डालना चाहते हैं तो आप इसमें ज़्यादा क्वांटिटी में भी पालक ले सकते हैं। तो यहाँ पर हमने छोटा वाला ग्राइंडर जार लिया है। अब हम पालक को यहाँ पर ग्राइंड करेंगे तो सारा पालक इसमें ऐड कर देंगे। तो ये देखिए हमने सारा पालक इसमें रख दिया है। अब हम इसमें थोड़ा फ्लेवर के लिए हरी मिर्च को काट कर इसमें ऐड कर देंगे। तो मैंने यहाँ पर दो से तीन हरी मिर्च ली है। आप चाहें तो यहाँ पर अदरक लहसुन भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने दो से तीन हरी मिर्च ली है, ये तीखी वाली कम है। तो यहाँ पर हमें बिना पानी डालकर इन सब चीज़ों को पीसना है। तो यहाँ पर एक स्मूथ पेस्ट तैयार कर लेना है। तो ये देख सकते हैं हमारा स्मूथ पेस्ट तैयार हो गया है। हमने पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं किया है और सारी चीज़ें हमने अच्छे से पीस ली हैं। तो इसको हम सूजी वाले मिश्रण में ऐड कर देंगे। ये देखिए, तो सारा पेस्ट हमने सूजी वाले पेस्ट में मिक्स कर दिया है। इसको अच्छे से यहाँ पर मिक्स कर लेंगे। अभी नमक वगैरह कुछ भी इसमें ऐड नहीं करेंगे। इसको अच्छे से हमें यहाँ पर मिक्स करना है। तो अभी ये काफ़ी गाढ़ा है, सूजी अभी और भी फूलेगी। तो हमने मिक्सी के जार में जिसमें पालक पीसा था उसमें दो से तीन चम्मच पानी ऐड किया है और उसी पानी को हम इसमें ऐड कर देंगे। तो ये थोड़ा अच्छे से पतला हो जाएगा। तो इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड कर देते हैं। तो फ्रेंड, सूजी का नाश्ता बहुत ही लाजवाब बनकर तैयार होता है। तो यहाँ पर हमने वो पानी इसमें थोड़ा सा डाल देंगे। तो हमने जार में थोड़ा पानी डाल लिया, इसी को इसमें ऐड कर देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप इस नाश्ते को breakfast में, डिनर में, लंच में कभी भी बना सकते हैं। सूजी का बहुत ही हेल्दी नाश्ता है। साथ ही साथ हमने इसमें पालक भी ऐड किया है, तो इतना हेल्दी है। तो चलिए अब आगे की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने ये तीन ग्लास लिए हैं। तो यहाँ पर इस तरह के ग्लास आप ले लीजिए और यहाँ पर अब इस ग्लास को हमें अच्छे से ग्रीस करना है क्योंकि सारी तैयारी हमें पहले ही करनी पड़ेगी। तो यहाँ पर इसको अच्छे से ग्रीस कर लीजिएगा। ये देखिए, तो आप चाहें तो उसको किसी कटोरी में भी बना सकते हैं। अगर आप ग्लास में बनाते हैं तो ये बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार होता है। तो ये देखिए, मैंने इस तरह तीनों ग्लास को अच्छे से यहाँ पर ग्रीस कर लिया है। ये देखिए तो तीनों ग्लास अच्छे से ग्रीस करके पहले ही रख लीजिए, क्योंकि पहले तैयारी करने से क्या होगा कि जब हम बनाने बैठते हैं तो इसकी तैयारी भी फिर बाद में हमें करनी पड़ती है तो वो काफ़ी लेट हो जाती है। तो इस तरह आप इसको पहले से ही ग्रीस करके रख लीजिए। तो चलिए अब इसका मसाला तैयार कर लेते हैं। तो चलिए गैस की तरफ़ तो यहाँ पर मैंने एक पैन को गैस पे चढ़ा दिया है। अब हम इसमें तेल ऐड करेंगे। आप यहाँ पर कोई भी तेल ऐड कर सकते हैं। तो दो से तीन चम्मच मैंने यहाँ पर सरसों का तेल ऐड कर दिया है। आधा चम्मच मैंने यहाँ पर सरसों ऐड कर दी है। इसमें हम बारीक कटी हुई प्याज ऐड करेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर लहसुन और अदरक का पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं। आप चाहें तो इसको बिना लहसुन प्याज के भी इसको बना सकते हैं। तो यहाँ पर हमको प्याज को हल्का सा भून लेना है। ज़्यादा प्याज को हमें ब्राउन नहीं करना है, बस हल्का ही इसको हम यहाँ पर रोस्ट करेंगे। तो यहाँ पर आप कुछ मसाले ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पर अब हम इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। आधा चम्मच यहाँ पर धनिया पाउडर ऐड करेंगे और आधा ही चम्मच हम इसमें लाल मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे। तो अगर आप तीखा ज़्यादा खाना चाहते हैं तो आप इसमें बारीक करी हुई हरी मिर्च को भी ऐड कर सकते हैं। तो इसके साथ हम मसालों को हल्का सा यहाँ पर भून लेंगे, इससे मसाले भी इसमें अच्छे से रोस्ट हो जाएँगे। तो ये देखिए हमने इसके साथ मसालों को अच्छे से रोस्ट कर लिया है। अब मैंने यहाँ पर तीन से चार बॉयल आलू लिए थे जिसको मैंने कद्दूकस कर लिया है, इसमें हम ऐड कर देंगे। तो ध्यान रखिए यहाँ पर हमको आलू कद्दूकस करके ही लेने हैं, आलू में बिल्कुल भी गांठें नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पर आलू को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये आलू और palak ka nashta आप एक बार अगर जब बनाएँगे ना तो आप इसको बार बार बनाएँगे क्योंकि ये बहुत ही खाने में टेस्टी लगता है, साथ ही साथ ये बहुत ही हेल्दी है। तो स्वाद अनुसार इसमें नमक ऐड कर देंगे। ध्यान रखिए हमने अभी सूजी में भी नमक ऐड करेंगे तो, तो नमक का थोड़ा ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर खट्टे के लिए हमने आधा चम्मच आमचूर का पाउडर ऐड किया है। आप चाहें तो यहाँ पर नींबू का रस भी ऐड कर सकते हैं। तो सारी चीज़ों को यहाँ पर अच्छे से थोड़ी देर के लिए इसी तरह मिक्स कर लेंगे और इनको अच्छे से हम रोस्ट कर लेंगे। तो ये हमारा चटपटा आलू का मसाला इस नाश्ते में बहुत ही गजब का लगता है। तो ये देखिए ये नाश्ता अब बिल्कुल रेडी होने वाला है। तो यहाँ पर अगर आप चाहें तो धनिया पत्ती भी इसमें गार्निश कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर धनिया पत्ती नहीं ऐड की है, तो इसको थोड़ी देर इसी को इस तरह अच्छे से भून लेंगे जिससे कि इसमें अच्छे से खुशबू भी आने लगे और हमारा मसाला अच्छे से यहाँ पर रोस्ट हो जाए। तो मसाला अच्छे से भुन गया है, इसको यहाँ पर ठंडा होने के लिए रख देते हैं। तो देखिए मसाला हमारा ठंडा हो गया है। तो चलिए अब इसके हम रोल तैयार कर लेते हैं। तो इस तरह आपको यहाँ पर रोल तैयार कर लेना है। इसको दबा दबा कर इस तरह लंबी शेप में इसको इस तरह रोल करना है। तो यहाँ पर मैंने इसकी लंबाई तीन इंच रखी है और इसकी चौड़ाई डेढ़ इंच रखी है। तो इस तरह आप इसके रोल तैयार कर लीजिएगा। ये देखिए इस तरह। तो इसी तरह हम बाकी के तीनों रोल तैयार कर लेंगे। तो मैं आपको एक और बना के दिखाती हूँ। ये देखिए अगर आपके हाथ में आलू चिपकता है तो हाथों को अच्छे से ग्रीस कर लीजिएगा।
तो दोनों रोल हमारे तैयार हो गए तो इसी तरह हम बाकी के रोल भी तैयार कर लेंगे। ये देखिए, दो रोल हमारे बनकर रेडी हुए हैं, तीसरा रोल भी इसी तरह तैयार कर लेंगे। तो ये तीनों रोल हमारे बनकर रेडी हो गए हैं। तो चलिए आगे की प्रोसेस को कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप इस तरह का कोई गहरा पतीला ले लीजिए, इसी तरह के बर्तन में आप बनाइएगा, तभी ये आपके परफेक्ट बनकर तैयार होंगे। तो यहाँ पर देखिए, बैटर हमारा अच्छे से फूल गया है, इसी तरह का बैटर होना चाहिए, ना ज़्यादा गाढ़ा ना ज़्यादा पतला। अब इसमें हम आधा चम्मच नमक ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ध्यान रखिए, हमने आलू के मिश्रण में भी नमक ऐड किया था, तो यहाँ पर नमक का थोड़ा ध्यान रखिएगा। अब हम इसको फ्लफी बनाने के लिए एक चम्मच इनो सैसे ऐड करेंगे। तो यहाँ अगर आप इनो नहीं डालना चाहते हैं तो आधा चम्मच बेकिंग पाउडर और चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा इसमें ऐड कर सकते हैं। उससे भी ये बहुत ही बढ़िया फॉर्मेट होकर तैयार होगा। तो इसको हल्के हाथों से इसी तरह मिक्स करना है। इसी तरह का घोल इसमें चाहिए, ना तो ज़्यादा पतला ना ज़्यादा गाढ़ा। तो इसी तरह हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है। अब तुरंत हमें यहाँ पर ग्लास लेने हैं। तो देखिए, हमने इसी तरह पहले ही तैयारी करके रखी हुई थी। तो तुरंत ही हमें यहाँ पर बैटर को इसमें डालना है। एक चमचा हम इसमें बैटर को डालेंगे और इसमें हमने जो रोल बना के रखा था सेंटर में इसको इस तरह रखेंगे और ऊपर से इसको फिर बैटर से कवर कर देंगे। ये देखिए, इस तरह इसीलिए हमने ग्लास को पहले ही ग्रीस करके रखा हुआ था। तो आप अगर पहले तैयारी करके रखते हैं तो ये बहुत ही बढ़िया रहेगा, क्योंकि अगर हम इनो इसमें डालते हैं तो तुरंत ही हमें इसको अच्छे से कुक करने के लिए रखना पड़ता है, क्योंकि इनो डालने के बाद ही इसमें तुरंत बबल बनने लगते हैं और इस तभी ये अच्छे से फ्लफी बनता है। तो यहाँ पर थोड़े से ग्लास को खाली रखेंगे और इसको हल्का सा टैप कर लेंगे। तो दोनों ग्लास भी हम इसी तरह तैयार कर लेंगे। तो बैटर को तुरंत ही इसमें डालना है और तुरंत ही इस रोल को इसमें लगाने के बाद थोड़ा सा बैटर इसके ऊपर और डाल देंगे, जिससे कि ये अच्छे से कवर हो जाए। ये देखिए इस तरह। तो तीनों गिलास हम इसी तरह प्रिपेयर कर लेंगे और थोड़ा इस गिलास को खाली रखेंगे, क्योंकि जब सूजी फूलती है तो वो ऊपर तक आती है। तो तीनों गिलास हमारे तैयार हो गए हैं। तुरंत ही हम इसको इस बर्तन में रखेंगे। ये देखिए तीनों गिलास हम इसमें रख देते हैं। हमने पहले से ही पानी को गर्म करने के लिए रख दिया था। तो अब हम इसको कवर कर देंगे और 10 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर हम इसी तरह इनको कुक होने देंगे। 10 मिनट बाद हम इनको चेक करेंगे। तो 10 मिनट के बाद आप इसको चेक कीजिएगा, बीच में बिल्कुल भी खोलिएगा मत। जब तक ये पकते हैं तब तक के लिए इसके लिए चटनी बना लेते हैं। तो यहाँ पर हमने थोड़ी सी यहाँ पर भुनी हुई मूंगफली ली है। अगर आप चाहें तो यहाँ पर सफ़ेद वाले तिल भी ऐड कर सकते हैं। चार से पाँच हरी मिर्च इसमें ऐड करेंगे। तीन चम्मच मैंने यहाँ पर नारियल का बुरादा लिया है। अगर आप चाहें तो फ्रेश नारियल भी इसमें ऐड कर सकते हैं। तो इससे बहुत ही बढ़िया चटनी बनकर तैयार होती है। आधा कटोरी हमने यहाँ पर फ्रेश दही लिया है। दही से ये चटनी बहुत ही लाजवाब बनती है और और इस नाश्ते के साथ तो ये चटनी बहुत ही गजब की लगती है। तो स्वाद अनुसार इसमें नमक ऐड करेंगे और इसको हम बिना पानी डालकर ग्राइंड करेंगे।
तो ये की चटनी हमारी अच्छे से पिस चुकी है, बहुत ही बढ़िया चटनी बनकर तैयार हुई है। तो ये नाश्ते के साथ ये चटनी इतनी लाजवाब लगती है। तो चलिए अब इसको हम ट्रांसफ़र कर लेते हैं दूसरे बाउल में। तो ये चटपटी चटनी एक बार इस नाश्ते के साथ ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही यूनिक चटनी बनकर तैयार होती है। तो यहाँ पर हमें तड़का वगैरह लगाने की इसमें कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो चलिए यहाँ पर देखिए दस मिनट हो चुके हैं, हमारा ये बैटर अच्छे से फूल गया है और अच्छे से पक चुका है। तो इसको हम निकाल लेते हैं और इनको निकालने के बाद अब इनको ठंडा होने के बाद ही इसको आगे की प्रोसेस को करेंगे। तो बिल्कुल भी टच मत कीजिएगा, जब ये बिल्कुल ठंडे हो जाएंगे तभी हम इसको करेंगे। तो ये देखिए बिल्कुल ये ठंडे हो चुके हैं, हम हाथ से इनको छू पा रहे हैं। तो इसको हल्का सा टैप करने के बाद ही ये देखिए अच्छे से बाहर निकल आते हैं। अगर आपके हाथ में अच्छे से नहीं निकल रहे हैं तो आप नाइफ की हेल्प से किनारों में अच्छे से चाकू को चला लीजिए, इससे अच्छा आसानी से निकल आते हैं। तो आप देख सकते हैं कितने जालीदार ये नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। तो तीनों रोल हम इसी तरह निकाल कर दिखाएंगे आपको। देखिए हल्का सा टैप करते हुए ही ये निकल आते हैं और इतने फ्लफी बनकर तैयार हुए हैं। आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया इसमें जाली बनकर तैयार हुई है, बिल्कुल भी ग्लास में नहीं चिपके हैं और आराम से बाहर निकल आते हैं ये। ये देखिए कितने बढ़िया तीनों रोल बनकर तैयार हुए। अब हम इसको तीन फ्लेवर में बनाएंगे। तो आप देख सकते हैं हम इसको तीन फ्लेवर में बनाने वाले हैं। तो चलिए अब हम इसको कट करते हैं। तो इसके ऊपर के पार्ट को आप निकाल दीजिए। ये देखिए कितनी आसानी से बनकर तैयार होता है। इसके ऊपर के पार्ट को मैंने निकाल दिया है और आधा आधा इंच पर इसको कट लगाएंगे। तो इस तरह हम इसके रोल तैयार कर लेंगे। ये देखिए कितने आराम से ये कट कर हो तैयार हो जाता है और बहुत ही बढ़िया सॉफ्ट नाश्ता बनकर रेडी हुआ है। देखने में जितना प्यारा लग रहा है, खाने में भी बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार हुआ है। तो आप देख सकते हैं कितना परफेक्ट रोल बनकर तैयार हुआ है। एक नया नाश्ता बनकर रेडी है। अगर आप चाहते हैं तो नया नाश्ता ट्राई करने के लिए तो इस नाश्ते को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। पालक और आलू का कॉम्बिनेशन बहुत ही गजब का है और अगर आप इस नाश्ते को अपने घर पे बनाते हैं तो आपके घर वाले आपसे नाश्ता बनवाने के लिए बार-बार कहेंगे, क्योंकि नाश्ता देखने में जितना अच्छा लग रहा है खाने में उतना ही लाजवाब है। यकीन मानिए ये नाश्ता बहुत ही गजब का है और आप अपने नाश्ते में इसको breakfast में भी बना सकते हैं, डिनर में भी बना सकते हैं, लंच बॉक्स में भी बना सकते हैं। जब आप बच्चों को ये नई नई रेसिपी बनाकर देते हैं तो बच्चे भी खुश हो जाते हैं और साथ ही साथ ये नाश्ता इतना हेल्दी है उनको पता भी नहीं चलेगा कि हमने इसमें पालक भी ऐड किया है, क्योंकि पालक वैसे बच्चा खाना नहीं चाहते। अगर आप इस तरह उनको बनाकर देते हैं तो बच्चे पालक भी आसानी से खा लेंगे। तो ये देखिए इतनी आसानी से सारे रोल इसके कट के तैयार हो गए हैं। ये देखिए इस तरह। तो आप चाहें तो उनको इस तरह भी खा सकते हैं। हम इसको थोड़ा नारियल का फ्लेवर देंगे। नारियल में कोट करने के बाद इसका स्वाद और भी बढ़िया हो जाता है। तो आप इस बार एक बार इसको ज़रूर इस तरह बनाकर ज़रूर देखिएगा। नारियल के साथ भी ये बहुत बढ़िया नाश्ता बनकर तैयार होता है। तो सूखे नारियल के बुरादे में हमें इस तरह इसको कोट कर लेना है। अगर आप थोड़ा चटपटा खाना चाहते हैं तो उसके लिए भी मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप इसको चटपटा फ्लेवर कैसे दे सकते हैं। तो देखिए इसको हम इस तरह कट कर लेंगे, जैसे हमने उसको काटा था, आधा आधा इंच पर हम इसको इस तरह कट कर लेंगे।
तो ये फ्लेवर भी बहुत बढ़िया आता है। अगर आप बिना नारियल के खाना चाहते हैं तो आप उस तरह भी खा सकते हैं। एक नारियल का फ्लेवर भी हो गया है। अब चलिए इसको थोड़ा टेस्टी और तीखा बनाते हैं। तो हम पैन में थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। अब इसमें हम आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे। कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर है। आधा चम्मच हम इसमें चाट मसाला ऐड करेंगे। तो इसमें हम मसालों को अच्छे से पानी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब यहाँ पर हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और उस रोल को इस तरह इसके ऊपर अच्छे से हम इस तरह कोट कर देंगे। तो इस तरह आप इसको अच्छे से कोट करने के बाद इसको चटपटा भी बना सकते हैं। तो तीनों फ्लेवर ये देखिए, आप एक बार से ज़रूर ट्राई कीजिए। तीन फ्लेवर हमारे ये नाश्ता में बनकर जब आप बनाएँगे तो सभी लोग आपकी तारीफ़ करेंगे, इतना बढ़िया ये नाश्ता बनकर तैयार होता है। तो देखिए मैंने इसको अच्छे से यहाँ पर अच्छे से इसमें कोट कर लिया है। तो इसको भी आप आधा आधा इंच में इस तरह कट कर लीजिए। तो तीन फ्लेवर का नाश्ता हमारा बनकर रेडी हुआ है। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए ये नाश्ते की रेसिपी आपको कैसी लगी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा।